हेलो एवरीवन, मैं मास्टर हेमलता आज आपके लाई हूँ Diwali ki sfai. Diwali ki sfai तो आप ही करेंगे, उसका कोई भी तरीका मैं नहीं बताने वाली कि ये ये केमिकल डाल दो तो ऐसा होगा वैसा होगा, वो सब नहीं है। यहाँ पर आपको मालूम है मैं हमेशा एनर्जी की ही बात करती हूँ, reiki की बात करती हूँ। तो reiki और Diwali सफाई का क्या कनेक्शन है? देखिए क्या है कि आप Diwali ki sfai क्यों करते हैं कि एक तो घर की क्लीनिंग हो जाती है, दूसरा हम welcome करते हैं लक्ष्मी जी को और सब चीज़ को, अबंडेंस को। तो आप ये देखिए कि ये जो Diwali ki sfai है, ये फ़िज़िकल कचरा आप साफ़ करते हैं, जो यूज़लेस चीज़ है उनको फेंक देते हैं, वो सब चीज़ें। इसी तरह से जो लक्ष्मी जी हैं वो एनर्जी फॉर्म में आती हैं हमारे यहाँ। हाँ, एनर्जी है, उनकी एनर्जी है। तो एनर्जी को negative energy या अनवांटेड एनर्जी जो है वो रोक सकती है। लक्ष्मी जी की एनर्जी को कोई नहीं रोक सकता। लेकिन क्या है कि अगर आपके घर में negative energy है तो जो पॉजिटिव एनर्जी आपके घर आएगी, ठीक है, वो उस negative energy को हटाने में ही लगी रह जाएगी। ठीक है, वो negative energy को हटाएगी तो फिर न्यूट्रल हो जाएगा आपका। तो क्लीनिंग का काम अगर आप खुद कर दें, negative energy को अपने घर से पहले ही क्लीन कर दें, तो जो पॉजिटिव एनर्जी है वो आपके घर में अबंडेंस और पीस सब चीज़ लाएगी। ठीक है, ये एक काम है कि आपने उस चीज़ को पहले से क्लीन करके रखा है। I hope इस बात को आप समझ गए होंगे कि negative energy या अनवांटेड एनर्जी को भी क्लीन करना ज़रूरी है Diwali ki sfai के साथ। वैसे तो हमें डेली करनी चाहिए अगर घर में प्रॉब्लम्स ज़्यादा हैं तो, लेकिन अगर इतना अच्छा माहौल है और सब ठीक है, फिर भी वीकली या मंथली एक बार आपको क्लीनिंग ज़रूर करनी चाहिए। यहाँ मैं आपको सिखा रही हूँ कि negative energy, negative energy कई लोग एंटिटी समझते हैं, नहीं, negative energy क्या होती है पहले हम ये समझेंगे। Negative energy, अनवांटेड एनर्जी, आप बाहर से आते हैं, दूसरों के पास से आते हैं, उसमें आपकी जो है दूसरों की जो एनर्जी जो उनके लिए अच्छी है, ठीक है, मान लीजिए कोई और पर्सन है, उसके लिए वो एनर्जी अच्छी एनर्जी है। एक इंसान है, उसकी इमोशनल एनर्जी है, ठीक है, वो ऐसे काम में है कि उसको इमोशनल एनर्जी अच्छी है, वो दूसरों के साथ बात करके उनको इमोशनल करके उसका काम बनता है। लेकिन आप जब इमोशनल होते हैं तो आपके काम बिगड़ने लग जाते हैं। तो है तो वही एनर्जी, लेकिन आपके लिए अनवांटेड है वो।
कई बार आपके घर में कोई आता है और सामान देखकर जेलस हो जाता है, वो जेलसी की एनर्जी है। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो इंसान बुरा है, लेकिन कभी-कभी जैसे मेड होते हैं, ऐसा नहीं कि मेड ख़राब होते हैं या बुरा होता है, लेकिन उनको देखकर ऐसा तो लगता है ना कि काश मैं भी अपने बच्चे को इस चीज़, ये चीज़ें दे सकती। तो पहली बात तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखें कि अगर आप कुछ बना रहे हैं अपने घर में और मेड है या कोई है तो उसे थोड़ा सा ज़रूर दें, ठीक है, भले उसके बच्चे हैं या नहीं हैं या कोई भी है, तो उसे ज़रूर दें, ठीक है, क्योंकि मन तो किसी का भी करता है। तो इस चीज़ के लिए आपको इस एनर्जी को क्लीन करना चाहिए। तो अनवांटेड एनर्जी, क्योंकि आप इस फील्ड में हैं तो आपको मालूम है कि अनवांटेड एनर्जी, negative energy क्या होता है। कई बार कई एनर्जीज हमारे लिए भी अच्छी होती हैं, लेकिन वो ज़रूरत से ज़्यादा हो जाती है तो वो अनवांटेड बन जाती हैं। तो हमारे घर की एनर्जी को भी क्लीन करना बहुत ज़रूरी है Diwali ki sfai में। सफाई तो सफाई है, ठीक है, एनर्जी लेवल पे भी सफाई करना ज़रूरी है। ऑफिस में, ऑफिस में भी अनवांटेड एनर्जी को ज़रूर क्लीन करना चाहिए ताकि आपका जो abundance है वो अच्छी तरह आ सके इसमें। तो कैसे करना है यहाँ मैं सिखाऊंगी आपको। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को अभी लाइक कीजिए और कमेंट में ज़रूर आपकी जो भी फीलिंग्स हैं इस वीडियो को लेकर वो ज़रूर बताइए। और इस टाइप की वीडियोस अगर आप और देखना चाहते हैं, मेरे चैनल पे बहुत सारे कोर्सेज़ भी फ्री हैं। देखिए, आपकी वीडियो लाइक करने से, कमेंट करने से यूट्यूब इसे आगे और प्रमोट करता है, तो ये चीज़ ज़्यादा लोगों तक पहुंचती है। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से करना है। लामा फेरा से भी कर सकते हैं, reiki हीलिंग से भी कर सकते हैं। तो जो और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कपूर जलाते हैं या वो वो सब मैं यहाँ नहीं बताऊंगी, यहाँ मैं सिर्फ एनर्जी का बताऊंगी। और ये मैं पेड क्लास भी कर रही हूँ, पाँच दिन की क्लीनिंग करूँगी मैं, तो उसके बारे में आप जानना चाहते हैं, मैं लामा फेरा से करूँगी, तो आप मेरे नंबर पर मुझे मैसेज कर सकते हैं। अब देखिए, मैं आपको यहाँ को भी यहाँ पर सिखा रही हूँ, क्योंकि अगर आप लोग हीलर हैं तो नेचुरली हम हीलिंग क्यों सीखते हैं, खुद अपना काम कर सकें। तो अगर आप हैं तो मैं एक थोड़ा सा गाइडेंस दे रही हूँ आपको। क्या करना है, आपको एक ची वॉल बनानी है और घर के सेंटर में, अगर आपको घर का सेंटर एग्जैक्टली पता नहीं चल रहा है तो आप अपने घर की छत के बारे में सोच सकते हैं, उसके सेंटर में जा सकते हैं और फिर देख सकते हैं कि उस जगह पे क्या चीज़ है। अगर सेंटर में कोई ऐसी चीज़ है कि आप उस बॉल को नहीं रख सकते तो थोड़ा साइड में कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। एक ची बॉल बनाकर सेंटर में रखें, चार ची बॉल बनाकर अपने घर के कॉर्नर्स में रखें, ठीक है। और ची बॉल बनाना आपको आता होगा, नहीं आता तो इसके लिए दूसरी वीडियो देखिए। तो ची बॉल बनाएं, और फिर आपको फील करना है कि हर तरह की अनवांटेड एनर्जी इसमें आती जा रही है, ठीक है। और उसको बॉल को आपको एक दिन के लिए छोड़ देना है, वहीं पर रहने देना और फील करना है कि वो सारी negative energy आ रही है। और यह जब आप विजुअलाइज़ करेंगे तो आपको इस तरह से विजुअलाइज़ करना है कि आपके बाथरूम में से, आपके, अगर आपका घर बहुत बड़ा है और आप इसको विजुअलाइज़ नहीं कर पा रहे तो हर रूम में एक घर, हर रूम के सेंटर में एक बॉल आप छोड़ सकते हैं। अगर आपको अर्थ पर सेंटर में बॉल रखने में प्रॉब्लम लग रहा है कि भाई हम वॉक, वहाँ पे वॉक करेंगे, क्योंकि माइंड के साथ सब कुछ जुड़ा होता है, तो आप उसको अपने छत से कनेक्ट कर सकते हैं, जहाँ पे फ़ैन होता है ना, फ़ैन पे, ठीक है। और फील फील करना है कि वो एक अनवांटेड एनर्जी मैग्नेट है, तो वो पूरी एनर्जी को खींच रहा है। अब आप देखिए ये बॉल्स को किस तरह से सेट कर सकते हैं आप। लेकिन एक चीज़ ये ध्यान रखिएगा, मंदिर और वॉशरूम, चौकड़ी, ये सब तरह की चीज़ें ज़रूर आएँ, क्योंकि वहाँ तो ज़्यादा होती है अनवांटेड एनर्जी, ठीक है। एक दिन के लिए छोड़ देना है, ठीक है। अब नेक्स्ट डे आपको क्या करना है, एक ची बॉल बनानी है और उसमें चौकोरई डालना है। चौकोरई पहले आपने पूरी बॉल बनाई, ठीक है, फिर उसमें चौकोरी डालें, या फिर आपके पास कोई भी सिंबल है, जैसे आपके पास लामा फेरा का आशीर्वाद सिंबल होगा वो डाल दें उसमें, है। और फिर उसको उसी जगह पे सेंटर में रख के आप फील करना है कि सारी की सारी एनर्जी जो है वो रिलीज़ हो रही है और पूरे घर में ब्लेसिंग्स आ रही हैं। ये एनर्जी जाते हुए आपको आवाज़ आई, negative energy गई, ओके। और उसके बाद क्या करना है, एक ची बॉल बनाकर फिर से छोड़ देनी है कि अब ये चौबीस घंटे तक काम करेगी। या फिर अगर आप वीक में एक बार कर रहे हैं या diwali से एक दो दिन पहले कर रहे हैं तो अच्छा है। और अगर आप बीच में नहीं कर सकते तो ये फील कर सकते हैं कि ये diwali तक यहीं रहेगी और जो भी अनवांटेड एनर्जी आती जाएगी उसको वो खींच के लेती जाएगी अपने अंदर। और फिर जब आपके, अगर आपके पास टाइम है दोबारा करना है तो फिर उस उस बॉल को रिलीज़ कर दें, फिर नई बॉल रख दें। अब आपके पास टाइम कितना है, टाइम कैसे दे सकते हैं ये आपको देखना है। Thank you everyone. अगर आपको अच्छा लगा और आप किसी और चीज़ के बारे में वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, मैं वीडियो आपको बनाकर यहाँ ज़रूर दूँगी। मेरी reiki टिप्स और एडवांस reiki टिप्स की बुक भी है, अगर आप वो देखना चाहें तो वो भी देख सकते हैं। Thank you everyone.